हेलो विर्वेवन गार्णिंग वीद मिल्विंदर कॉर्ट चानल पर आपका बहुत सबागत है कैसे हैं आप हैं वीडियो के शुरात करते हैं बहुत ही ब्यूटिफुल से वाइट कलर के फ्लार और एक बहुत ही प्यारा सा पीच कलर का फ्लार है मैंने इसका वीडियो अभी शेयर किया है अगर नहीं आपने देखे तो मुझे चैनल पर जाके देख सकते हैं तो इसका जो आज मेरा वीडियो नहीं है जो मेरा आज का टॉपिक है वो है लेसनिया वेल जा गार्लिक वाइन गार्लिक फ्लावर वाइन होता है उसके बारे में हम बात करेंगे पर इससे मैं अपने रोज आख को दिखा देती हूं तो आफ्टर फटिलाइज करने के बाद इसकी जो है अच्छे से ब्लूमिंग और हैल्थ भी अच्छे हो गई है तो अगर आपने ये काम नहीं किया तो अभी करिएगा और मेरे चैनल पर जाके इसका वीडियो भी आप देख सकते हैं या फिर डिस्क्यूशन बॉक्स में मैंने दिया हूए वह भी देख सकते हैं तो चली आज हम स्टार्ट करते हैं एक बहुत ही खुबसूरत सा प्लांट गार्लिक पाइन इसके बहुत ही प्यारे फूल होते हैं और अगर आपने नहीं लगाया इसको अभी गार्डन में अपने लगायेगा क्योंकि इस प्लांट को लगी प्लांट भी माना जाता है और इसके फूल तो इतने खुबसूरत होते हैं कि आप देखो के तो लगाने का जरूर मन करेगा आप इस प्लांट को जरूर ट्राई करिएगा और यह सिंपल भाशा में हम इसे जो है गार्लिक वाइन प्लांट भी कह देते हैं वुड़ी स्ट्क वला प्लांट होता है और अगर हम इसकी साइंटिफिक नेम की बात करें तो यह मन्yst वालेशईय इसका साइंटिफिक नेम है सरल सी वाशा में इसे लहसन या बेल भी कह देते हैं यह धेगे इसकी वुड़ी सीस्ट आज कि इसकी ग्रोथ होती जाती है और बंचस में इसके फूल आते हैं अगर आपने नहीं एड़ कि अपने गार्डन में तो ज़रूर एड़ कर लीजिएगा क्योंकि ब्यूटिफुल सा प्लाट है और बिल्कुल लो मंटेनिस प्लाट है अगर इसकी हम सॉयल की बात करते हैं तो प्लाट यह सॉयल मांगता है जिसमें पानी बिल्कुल भी खड़ा ना हो आप इसके फूल देखिए पहले तो डार्क शेड में खिलते हैं बंचस में खिलते हैं फिर दीरे-दीरे से लाइट होते जाते हैं तो जब इस प्लाट को आप देखोगे इसका बंच देखोगे फ् बहुत ही प्यारे फूल होते हैं अगर आपनी नहीं लगाया तो मेरे क्याने से जरूर एट करेंगे अपके घर में जो भी दुरबाग्या जा कोई भी इसे लग्की प्लांट माना जाता है कहते हैं कि लाइफ में अगर कोई भी हमारे ऐसा जो है दुरबाग्या टाइम चल जान लग्की टाइम चल रहा होता है तो इसमें ये प्लांट जो है फाइदेमांद है यूसफूल है और आप लगाएगा जरूर इस प्लांट को लग्की प्लांट है और इसकी जो स्वाइल की बात करें मैंने इस को एक वेस्ट बकेट में लगा दिया था क्योंकि पहले छोट तो मैं उन्हें निकालकर इस ऐपने पलांट में इसी प्लांट में नहीं बहुत सारे प्लांट से उनमें डालती रहते हैं और उपर से फिर पतियों को मत्वय किया इस तरह से आप अपनी प्लाइट में डाल सकते हैं तो मैंने दाल दिया उना प्ड्ड गार्डन सॉइल इसमें ठोड़ा सा सैंट और सली और आ खाद के खाद Central और स्ली uno rule the मस्टड़ केक का एक बार जो है फ्लारिंग सीजन में इसको लीकुड फो में मैंने मस्टड़ केक डाल दिया था तो उसीं के जो देखे कितने अच्छी से फ्लारिंग हुर रही है और मैंने यह उपर चड़ाणे से को अभी चोटी है मेरी वेल लेकिन फ्लारिंग से आज भी आप देख सकते हैं कितनी लदी हुई है तो अगर आपने इस प्लांट को याड नहीं किया तो आप जरूर लगा लीजिएगा आपके गार्डन में बहुत सारे फूद देने वाली और बहुत भी ब्यूटिफूल साइस का कलर भी होता है वाटरिंग जो है इसको अपने एक दून छोड सकते हैं पर इतना जो है अच्छी सी आप सोईल बनाओगे तो डेली इसको जरूरत नहीं पढ़ती है पानी की मेरे कहले मैं तो एक आदा दिन बीच में चोड भी देती हूं तो जैसी आपको लगे के सोईल इसकी स प्लांट है इसकी कोई आपको कियर करने की जरूरत नहीं है और बस आप दो महीने बाद जा डेड़ महीने बाद इसको जो है फटिलाइज कर सकते हैं वैसे मैं इसको आप्टर शिक्स मांथ ही करती हूं जब इसकी फ्लारिंग होनी होती है उस टाइम में एक दो बार दे दे है कि इसमें इसको शेड में रखना है जो इस चरह सा कोई भी इसमें काम नहीं करना आपने फूल सन में बेज इजग रखिया का तो बहुत सरे फूल इसमें आ जाते हैं इस प्लांट की कटिंग से भी आप पोगेट से कर सकते हैं तो मेरा आज का वीडियो था गार्लिक तो प्लीज सब्सक्राइब माई चैनल और अगर आपको कोई क्वाईरी होती है तो कॉमेंट वॉक्स में पूछ सकते हैं इस चापे मुझे फॉलो कर सकते हैं तो इस प्लांट के चलते एक जो है नई वीडियो के साथ फिर से मिलते हैं आपके साथ नई प्लांट की जो है ड प्रगाते रहेगा, thank you, thanks for watching my video, have a nice day.